नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ashwani Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ अगर अप्रैल और फरवरी की बात की जाए तो उस टाइम पे Russia इंडिया का पच्चीसवां सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर था। आज के डेट में पांचवा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। आप सबको क्लियरली पता है ऐसा क्यों हुआ है, ऑयल की वजह से। यानी इंडिया ऑयल बहुत ज़्यादा परचेज कर रहा है Russia से, सिर्फ ऑयल परचेज नहीं कर रहा है, फर्टिलाइजर्स भी इंडिया परचेज कर रहा है Russia से, और इसके अलावा मिनरल्स और एडिबल्स थिंग्स जो भी हो सकती हैं और ऑयल वगैरह। तो ऑयल सबसे ज़्यादा इसमें फैक्टर निभा रहा है Russia और इंडिया के ट्रेड को ऊपर ले जाने में। लेकिन अगर देखा जाए तो इससे इंडिया का वैसे तो चलो ठीक है, ऑयल सस्ते पे मिल रहा है, इंडिया खरीद रहा है, किसी से भी खरीदता तो इंडिया को खरीदना ही था, लेकिन Trade deficit बढ़ रहा है इंडिया और Russia का। और इस बात को एस जयशंकर साहब ने हाल ही में उठाया था कि Trade deficit जो बढ़ रहा है इसके लिए आप अपनी मार्केट ओपन करो और हम भी कुछ सामान आपके मार्केट में बेचना चाहते हैं ताकि कुछ तो अच्छा रहे, कुछ थोड़ा बहुत तो हमारा आपका मुकाबला रहे, नहीं ऐसे में तो आप सारा सामान हमें बेच दे रहे हो, हम कुछ आपको बेच ही नहीं पा रहे हैं। यही बात चाइना के साथ में है। चाइना को जो पिछले साल इंडिया एक्सपोर्ट कर रहा था उससे भी गिरावट देखी जा रही है चाइना के मामले में। भारत का अपने पड़ोसी देशों में छत्तीस दशमलव छः परसेंट जो निर्यात था वो गिरकर अब सात दशमलव आठ बिलियन डॉलर का रह गया है, जबकि इस दौरान आयात तेईस दशमलव छः परसेंट बढ़ा है और बावन दशमलव चार बिलियन डॉलर से भी अधिक हो गया है। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करने वाली बात है, क्योंकि ये हर तिमाही की बात होती है तो ये पूरे साल ऐसे चलने वाला है। अमेरिका और चीन दोनों अभी भी इंडिया के टॉप ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं, लेकिन इंडिया ने अमेरिका को बेचने के मामले में पंद्रह परसेंट इंक्रीज करके और इकतालीस दशमलव पाँच बिलियन का और ज़्यादा एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया है और आयात में उनतीस परसेंट बढ़ोतरी भी हुई है, लेकिन वो छब्बीस बिलियन ही उसमें बढ़ा है। इससे ये होता है कि देखो इंडिया हमेशा क्या करता है, अमेरिका को ज़्यादा बेच पाता है, अमेरिका इंडिया को कम बेच पाता है। इस वजह से इंडिया का Trade deficit अमेरिका के साथ प्रॉब्लम वाला नहीं है, प्रॉब्लम वाला तो चाइना और रूस के साथ में है। लिटरली ये दोनों इंडिया को ज़्यादा सेल कर दे रहे हैं और इस साल में तो गिर भी गया है इंडिया का ग्राफ इन लोगों को एक्सपोर्ट करने के मामले में, ज़्यादातर इनसे इंपोर्ट ही इंडिया कर रहा है। ऐसे में देखा जा रहा है कि अप्रैल और सितंबर के बीच में अगर देखा जाए तो Russia पच्चीसवें स्थान से खिसक कर पाँचवें स्थान पर इंडिया के ट्रेडिंग पार्टनर के रूप में आ गया है। अगर इकोनॉमिक विभाग का आंकड़ा देखा जाए तो पता चलता है कि जो भारत रूस को एक्सपोर्ट करता था, अगर उसको देखा जाए तो लिटरली पहली छमाही में ये उन्नीस परसेंट गिर गया और वन पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर का ही रह गया। और इसके अलावा अगर दो हज़ार इक्कीस का आंकड़ा देखा जाए अप्रैल सितंबर के बीच वाला, तो उस टाइम पे आयात चार दशमलव दो डॉलर था, जो दो हज़ार बाईस तेईस में बढ़ गया है पाँच गुना और इक्कीस दशमलव तीन अरब डॉलर हो गया है। इस अवधि के दौरान देश में भेजे जाने वाले रूसी तेल का मूल्य आठ दशमलव तीन गुना बढ़कर लगभग अट्ठारह बिलियन डॉलर हो गया है। इसके अलावा जो फर्टिलाइजर्स थे उसमें तो और भी उछाल देखा गया है। फरवरी में यूक्रेन में युद्ध शुरू होने के बाद अमेरिका और अन्य देशों द्वारा आयात बंद करने के दबाव के बावजूद भारत सरकार ने तेल कंपनियों को रूस से अधिक कच्चा तेल खरीदने दिया है, जो अक्टूबर में भारतीय कच्चा तेल का सबसे बड़ा स्रोत के रूप में भी उभरा था। तो इस वजह से ये देखा जा सकता है कि जब विदेश मंत्री जयशंकर साहब गए थे रूस में तो उन्होंने लिटरली कहा था कि देखो ऐसा है आप हमें तो बहुत ज़्यादा सेल कर दे रहे हो, Trade deficit बढ़ रहा है, आप अपनी मार्केट ओपन करो, कुछ हम भी आपको सेल करें जिससे कुछ मामला बराबर है, हमारा थोड़ा बेनिफिट भी हो। यही हाल चीन के साथ में भी है, लेकिन चीन से अभी इस तरह से कोई बात हो नहीं पा रही है। उससे भी जो इंडिया पिछले साल में जितना एक्सपोर्ट कर पा रहा था चीन को, उतना इस साल नहीं कर पा रहा है और Trade deficit लगातार बढ़ता जा रहा है और अनुमान है कि ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। क्योंकि अगर ओवरऑल देखा जाए, जो इंडिया अपने पड़ोसी देशों में सप्लाई करता था उसमें छत्तीस दशमलव छः परसेंट की गिरावट आई है, यानी सात दशमलव आठ बिलियन डॉलर का हो गया है इंडिया का एक्सपोर्ट अपने पड़ोसी देशों में। नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा हुआ करता था, वन थर्ड तो इसका गिर ही गया एक्सपोर्ट अपने पड़ोसी देशों में। और आयात बढ़ गया है, तेईस दशमलव छः परसेंट बढ़ गया है, बावन दशमलव चार बिलियन डॉलर से अधिक हो गया है इंडिया का आयात अपने पड़ोसी देशों से। और ये जो मैं आंकड़ा बता रहा हूँ ये वो वाला आंकड़ा है जो अप्रैल से सितंबर के बीच में चलता है, यानी छमाही का आंकड़ा है। बाकी ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।